हेलो the students, कैसे हैं आप सब लोग? मैं मोइन पठान एक बार फिर से आप सब लोगों के सामने। और आज आज हम लोग करने वाले हैं क्या? आज हम लोग करने वाले हैं हमारे रीस्टार्ट सीरीज का सेकंड लास्ट चैप्टर, यानी कि आज हम लोग देखने वाले हैं environment and natural resources को। अपन ने पूरी बुक टू कर ली, अपन ने बुक वन के सारे चैप्टर्स कर लिए। आज सेकंड लास्ट चैप्टर है। कल याद रखना, कल एक बजे, कितने बजे? कल एक बजे मैं लेने वाला हूं ग्लोबलाइजेशन वाले चैप्टर का आ, क्या वन शॉट, ठीक है। तो कल एक बजे पहुंचना भूलना नहीं है, ठीक है। आप सबका स्वागत करता हूं मैं Humanities Adda247 पर, जो कि आप लोग लेकर आता है बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ह्यूमैनिटीज से रिलेटेड वीडियोस, ह्यूमैनिटीज के हर सब्जेक्ट के वीडियोस, बहुत सारे शॉर्ट्स, बहुत सारे नोटिफिकेशंस, बहुत सारे अपडेट्स, और आप सबकी हेल्प करता है आपके एग्जाम में मार्क्स को रेज करवाने में और आपका एग्जाम क्लियर करवाने में। तो क्या आप सब लोग रेडी है? अगर रेडी है तो फटाफट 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 हैशटैग चलाइए रीस्टार्ट का। अपने को रोज रिस्टार्ट करना है, रोज सुबह रिस्टार्ट करना है, रोज शाम में रिस्टार्ट करना है, रोज दोपहर में रिस्टार्ट करना है, हर चैप्टर से के साथ रिस्टार्ट करना है। और अगर आप लोगों ने नहीं देखा है क्या, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है मेरा आज वाला फ्लैश कार्ड वाली सीरीज, तो फ्लैश कार्ड वाली सीरीज जरूर बस जरूर बस जरूर बस जरूर देखना, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है रिवीजन के लिए, और सारी की सारी वीडियोस आप लोगों के पास आती रहेगी, ठीक है। अच्छा, इसके साथ साथ अपन क्या करने वाले हैं आज, एनवायरमेंटल एंड Natural Resources के बारे में देखने वाले। बहुत अच्छा चैप्टर है, आय हाय हाय चुम्बेश्वरी, एकदम एकदम मजेदार। आइए जरा देखते हैं कि हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में। बहुत सारी चीजें पढ़ के देख लेते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज कि हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं इसको political science में, environmental concerns in global politics, ठीक है। ऐसा क्या हो रहा है दुनिया में जिसकी वजह से हम लोगों को एनवायरमेंट के बारे में पॉलिटिक्स में पढ़ना पढ़ना पड़ रहा है। सबसे पहले चीज इंपॉर्टेंट वो ये है कि एनवायरमेंट के बारे में इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में बात होनी कब स्टार्ट हुई है? तो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में एनवायरमेंट के बारे में बात होनी स्टार्ट हुई है 1960 में। कब? इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में या वर्ल्ड पॉलिटिक्स में एनवायरमेंट के बारे में बात 1960s में स्टार्ट हुई है। सर लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्यों एनवायरमेंट के बारे में बात करना क्यों इंपॉर्टेंट है? देखिए जरा क्यों इंपॉर्टेंट है। Global politics are concerned with variety of environmental issues such as losing fertility of agricultural land, ठीक है। सीन क्या था पहले, क्या था पहले जंगल ही जंगल थे हर जगह, है ना, इतने जंगल इतने जंगल इतने जंगल कि लोग क्या करते थे, स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर करते थे। कौन सा agriculture? Slash and burn agriculture करते थे। स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर क्या होता था कि भैया एक पैच ऑफ लैंड सिलेक्ट कर लिया, उस पैच ऑफ लैंड में अपन ने एग्रीकल्चर कर लिया, फिर जो भूसा वगैरह बचा उसको जला दिया, फिर चेंज कर दिया अपना पोजीशन, ठीक है। 20-25 साल बाद जब दोबारा जाते थे तो ये वाला लैंड फर्टिलिटी गेन कर लेता था। लेकिन अब क्या हो रहा है, अब हम लोग करते हैं सेडेंट्री एग्रीकल्चर। सेडेंट्री एग्रीकल्चर का क्या मतलब होता है? सेडेंट्री एग्रीकल्चर का मतलब होता है हम लोग एक ही जगह बैठकर एग्रीकल्चर करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मेरी जो जमीन है यही मेरे पापा की जमीन थी, यही मेरे दादा की जमीन थी, यही मेरे परदादा की जमीन थी, यही मेरे पड़ पड़ पड़दादा की जमीन थी। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, सेडेंट्री एग्रीकल्चर की वजह से सॉइल अपनी फर्टिलिटी को लूज कर रहा है।
अपनी फर्टिलिटी को लूज कर रहा है, तो अपने को इसके ऊपर ध्यान देना इंपॉर्टेंट है। फिर क्या बता रहा है, डिप्लीशन ऑफ वाटर रिसोर्सेज। हमारे पास बहुत सारा परसेंटेज ऑफ वाटर है, है ना। एग्जाम्पल के तौर पे हमारे पास ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 79% ऑफ वाटर है या 71% ऑफ वाटर है। इसमें से सिर्फ 3% ही पानी पोर्टेबल वाटर है या फिर फ्रेश वाटर, वाटर है, पोर्टेबल या फ्रेश वाटर है। कितना परसेंट? सिर्फ 3%। और इसी वजह से हम लोगों को वाटर वॉर्स देखने को मिलती है, water wars, scarcity of water देखने को मिलती है। बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहां पर पानी पीने लायक है ही नहीं, ठीक है। इसके बाद क्या बता रहा है ये, लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी। अब जब अपन जंगल काटेंगे, जंगल क्यों काटेंगे? क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है। जब पॉपुलेशन बढ़ती जाएगी तो पॉपुलेशन को रहने के लिए, इसको सेटल होने के लिए जगह भी तो चाहिए, इसको खाने के लिए एग्रीकल्चरल लैंड भी तो चाहिए, हाँ कि ना। और एग्रीकल्चरल लैंड तो उतनी की उतनी है, तो एग्रीकल्चरल लैंड अपन बन-, बढ़ाएंगे कैसे? फॉरेस्ट को काट के। अरे बोलो हाँ कि ना, फॉरेस्ट को काट के ही तो बढ़ाएंगे। तो ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी, यानी कि अपने जंगल काटने की वजह से बायोडाइवर्सिटी को बहुत ज्यादा फर्क पड़ रहा है। डिटोरेटिंग ऑफ मरीन एनवायरनमेंट बहुत इंपॉर्टेंट। हमारी फैक्ट्रीज, हमारे गाय भैंसे, हमारे इंडस्ट्रीज, हमारा वेस्ट सारा लास्ट में कहा जाता है? वाटर में, जिसकी वजह से हमारा कोस्ट खराब होता जा रहा है, कोस्ट लाइन खराब होती जा रही है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, जिसकी वजह से हमारा मरीन एनवायरनमेंट खराब होता जा रहा है। केमिकल फर्टिलाइजर्स जो है वही फिशेस के पास जाती है, फिशेस उसी को खाते हैं और फिर हम लोग फिशेस को खाते हैं, फिर हम बीमार हो जाते हैं, ठीक है। Decline in the total amount of ozone. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्या है पॉइंट है ओजोन वाला। ओजोन के बारे में सुनना, पेपर में क्वेश्चन आता है। ये है हमारा अर्थ, हमारे अर्थ को ब्लैंकेट की तरह चारों तरफ से ओजोन लेयर घेर लेती है। ओजोन लेयर को अपन ओ थ्री के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ऑक्सीजन प्लस नेसेंट ऑक्सीजन क्या बना देता है? ओजोन बना देता है। समझ में आया कि नहीं आया? ये जो ओजोन लेयर है इसके बारे में क्वेश्चन आता है कि ओजोन लेयर हमारे एटमॉस्फेयर के कौन से लेयर में है? तो ozone layer is present in the stratosphere. कहां पर है? स्ट्रेटोस्फेयर में। अच्छा सर, हमारे स्ट्रेटोस्फेयर में ओजोन मिलती है, इसका काम क्या है? ओजोन लेयर ब्लैंकेट की तरह घेरती है पूरे के पूरे अर्थ को। सर काम बताओ, काम काम यह है कि ये जो हमारा सन है इससे बहुत सारी रेज आती है, यूजफुल रेज भी आती है, हार्मफुल रेज भी आती है। कुछ ऐसी रेज आती है जैसे कि यूवी रेज, जैसे कि एक्स रेज, जो कि हमारे लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल है, और ये हार्मफुल रेज को ही क्या करता है, ब्लॉक कर देता है। कौन? कौन? ओजोन लेयर, और अच्छी अच्छी रेज को नीचे आने देता है। सर अगर ओजोन लेयर ना हो तो, तो ultraviolet rays, X rays, etcetera etcetera क्या आ जाएगी? अर्थ पे आ जाएगी। और अगर अर्थ पे आ जाएगी तो इसका मतलब हमारे साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में आ जाएगी, और इनके डायरेक्ट कांटेक्ट से हम लोगों को स्किन कैंसर जैसी डिजीज हो सकती है। सर लेकिन हम लोग ओजोन लेयर को पढ़ क्यों रहे? इसलिए क्योंकि नाइनटीन एटीज़ में हम लोगों को पता चलना स्टार्ट हो गया कि ओजोन लेयर में होल हो रहा है, जिसको अपन ओजोन होल के नाम से जानते हैं। समझ में आया क्या? अरे मगज में आया क्या? क्लियर है क्या? पक्की बात है क्या? सॉरी सर लेट हो गई, मैं मैं भी लेट हुआ हूं। चलो आगे आते हैं। देखो सर क्या बता रहा है ये, Decline in the total amount of ozone in the earth stratosphere and coastal pollution. तो कोस्टल पॉल्यूशन के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया। The United Nations Conference on Environment and Development, ये पढ़ने से पहले मैंने आप लोग क्या बताया कि नाइनटीन सिक्सटीज से एनवायरमेंट के बारे में बहुत ज्यादा कंसर्न हो गया वर्ल्ड पॉलिटिक्स। एनवायरमेंट के बारे में अपन पढ़ने लग गए वर्ल्ड पॉलिटिक्स में। सर क्यों पढ़ने लग गए और कैसे पढ़ने लग गए, कुछ एग्जाम्पल्स दो ना सर अच्छे अच्छे से। तो देखो, हम लोगों ने 1959 में हम लोग देखते हैं एंटार्क्टिक प्रोटोकॉल को। पेपर में क्वेश्चन आता है कि एंटार्क्टिक ट्रीटी या एंटार्क्टिक प्रोटोकॉल कब आया था, तो एंटार्क्टिक ट्रीटी या एंटार्क्टिक प्रोटोकॉल जो है 1959 का, ठीक है। इसके बाद 1972 में हम लोग देखते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन को, एक थिंक टैंक ऑफ एनवायरमेंट को, थिंक टैंक ऑफ एनवायरमेंट को, जिसका नाम है क्या, जिसका नाम है क्लब ऑफ रोम। क्या नाम है? Club of Rome. Club of Rome एक रिपोर्ट पब्लिश करता है या एक बुक पब्लिश करता है, और इस बुक का या इस रिपोर्ट का जो टाइटल है, इस बुक का या इस रिपोर्ट का जो टाइटल है वो पेपर में आता है क्या, limits to growth, limits to growth. Sir ये जो 1972 का थिंक टैंक है जिसको अपन क्लब ऑफ रोम कह रहे हैं, इसको याद करना, हाँ याद करना, पेपर में आता है बाबा ये, ठीक है। तो क्लब ऑफ रोम की रिपोर्ट आती है, इसकी बुक छपती है और इसका टाइटल क्या होता है, लिमिट्स टू ग्रोथ। सर ये बता क्या रहा है, ये बता रहा है कि जिस तरीके से हम लोग क्या कर रहे हैं, डेवलप्ड हो रहे हैं, इससे सिर्फ हमारे Natural Resources खराब होते जा रहे हैं, हमारे Natural Resources सिर्फ और सिर्फ खराब होते जा रहे हैं, कुछ बच नहीं रहा है हमारे पास। क्लियर है कि नहीं? ठीक है सर, और बताओ कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट और इंपॉर्टेंट करते हैं। 1987 में आता है ब्रटलैंड रिपोर्ट। क्या आता है? Brundtland report. सर इस ब्रटलैंड रिपोर्ट का क्या सीन है? ब्रटलैंड रिपोर्ट 1987 का है और ब्रटलैंड रिपोर्ट जो है, ये ब्रटलैंड जो था, he was the prime minister of Norway, Norway के प्राइम मिनिस्टर का नाम था ये, ठीक है। और इसके नाम पर ये रिपोर्ट छपती है, एनवायरमेंट से कंसर्न होकर ये रिपोर्ट छपती है और हम लोगों को पहली बार सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में पता चलता है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में पता चलता है। क्या होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, उसके बारे में देखेंगे। लेकिन सबसे पहले सर ये जो ब्रटलैंड रिपोर्ट है, क्या इसने भी कोई बुक, कोई रिपोर्ट पब्लिश करी थी? हाँ, इसने भी रिपोर्ट पब्लिश करी थी और इस रिपोर्ट का नाम है आर कॉमन फ्यूचर। क्या नाम है? Are common future. और इसमें बताया गया किसके बारे में? सस्टेनेबल डेवलपमेंट में, तो के बारे में। तो पेपर में अगर क्वेश्चन आ जाए कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में हम लोगों को सबसे पहली बार कहां पता चलता है, तो हम लोगों को पता चलता है ब्रटलैंड रिपोर्ट ऑफ 1987 में। समझ में आया क्या? अरे मगज में आया क्या? क्लियर है क्या? आगे चले गया। ठीक है सर, 1987 वाला ये चीज ये भी हो गया। और बताइए सर, 1987 में ही एक और ट्रीटी आई है जिसको हम लोग मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के नाम से जानते हैं। सर ये क्या है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल Ozone layer depletion, ozone layer के डिप्लीशन को कम करने की बात करता है। इसको क्या करने का, ओजोन लेयर जो डिप्लीट हो रही है, जो थिन हो रही है, जो ओजोन होल होता जा रहा है। देखो नाइनटीन एटीज़ में ही तो हम लोगों को पता चला था कि ओजोन होल हो रहा है, और उसके साथ ही क्या हो गया, 1987 में ही मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल साइन हुआ। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किसके बारे में बात कर रहा है? ओजोन लेयर डिप्लीशन के बारे में। और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में क्या बोला गया? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में बोला गया कि भैया क्या ओजोन लेयर डिप्लीशन को कम करना है हम लोगों को, ठीक है, हम लोगों को सेव करना है एनवायरमेंट को। और 1992 में एट लास्ट एक बहुत बड़ी मीटिंग होगी, फर्स्ट अर्थ समिट होगी, फर्स्ट अर्थ समिट। इसी को अपन रियो समिट के नाम से भी जानते हैं, इसी को अपन रियो समिट के नाम से भी जानते हैं। कब हो रही है? 1992 में हो रही है, जून 1992 में हो रही है। सर क्यों हो रही है ये मीटिंग? एनवायरमेंट को कंजर्व करने के लिए। किसको कंजर्व करने के लिए? एनवायरमेंट को कंजर्व करने के लिए मीटिंग हो रही है। ठीक है सर, समझ में आ गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब ये बताइए कि सर ये मीटिंग हो क्या रही है, क्या लिखा है? रियो समिट, इसका मतलब ये हो रही है ब्राजील में, और ब्राजील के एक शहर में जिसका नाम है रियो डी जेनेरियो। तो पेपर में अगर क्वेश्चन आ जाए कि 1992 में समिट कहां पर हुई है, उसको क्या कहा जाता है? इसको अर्थ समिट कहा जाता है। It was the first earth summit, पहली बार पूरी की पूरी दुनिया इकट्ठा आ रही है और एनवायरमेंट के बारे में बात कर रही है। ठीक है, इसको रियो समिट के नाम से भी जाना जाता है। एनवायरमेंट को कंजर्व करने की बात करी जाती है। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर है क्या? आगे देखिए जरा क्या बता रहा है सर, और बताइए इसके बारे में। सर ये बताइए कि ये जो अर्थ समिट थी या ये जो रियो समिट थी, अर्थ समिट या ये जो रियो समिट है, ये करवा कौन रहा है? ये करवा रहा है United Nations Conference on Environment and Development. ठीक है, यूएनसीईडी करवा रहा है। कौन करवा रहा है? यूएनसीईडी। पेपर में क्वेश्चन आता है कि ये जो 1992 की अर्थ समिट थी ये किसने करवाई? तो it was conducted by United Nations Conference on Environment and Development. समझ में आया क्या? अरे मगज में आया क्या? क्लियर है क्या? तो ये सारी की सारी चीजें हो रही है, इसी के बारे में बता रहा है। ये देखो जरा क्या बता रहा है। The United Nations Conference on Environment and Development held in Rio de Janeiro in Brazil in June 1992 which was attended by, इसमें 170 से ज्यादा, 170 प्लस कंट्रीज थी या स्टेट्स थे। स्टेट्स का मतलब गवर्नमेंट होता है। इसमें थाउजेंड्स ऑफ, हजारों, thousands of non governmental organisations थे, एनजीओ थे, और इसमें बुलाया गया था एमएनसीज को। एमएनसीज के फुल फॉर्म के बारे में लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं कि सर एमएनसीज की फुल फॉर्म बता दो। मल्टीनेशनल कंपनीज नहीं लिखना अपने को, अपने को लिखना है मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस। क्या लिखना है सर? मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस को क्यों बुलाया गया? क्योंकि ये अलग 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 देशों में जाकर काम करती है। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर है क्या? हंड्रेड परसेंट है क्या? तो ये क्या बता रहा है? The United Nations Conference on Environment and Development UNCED held in Rio de Janeiro, Brazil in June 1992, which was attended by 170 states, thousands of NGOs and many multinational corporations. Clear? आगे आगे आते हैं। 1987 ब्रंटलैंड रिपोर्ट बता दिया मैंने आप लोगों को, ये रहा ब्रंटलैंड रिपोर्ट।
The 1987 Brundtland report, Our Common Future, इसका टाइटल था, has warned that traditional patterns of economic growth were not sustainable in the long term. पहली बार सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में कहाँ पता चला? पहली बार सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में हम लोग पता चला 1987 की ब्रंटलैंड रिपोर्ट से। ब्रंटलैंड कौन था? Brundtland was the prime minister of Norway. इन लोगों ने क्या करी, एक रिपोर्ट निकाली, उस रिपोर्ट का टाइटल क्या था? आर कॉमन फ्यूचर था। क्लियर है क्या? चलो अच्छा, एक और चीज सर, सस्टेनेबल डेवलपमेंट बताओ ना। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब हम लोगों को डेवलपमेंट करना है लेकिन हम लोगों को हार्म नहीं करना है एनवायरमेंट को। इसका क्लासिक एग्जाम्पल है Delhi metro. Sir Delhi metro इसका क्लासिक एग्जाम्पल कैसा है, देखो मैं बताता हूँ। दिल्ली में मेट्रो जब बन रही थी नाइनटीन नाइंटीज़ में, ठीक है, तो दिल्ली में जंगल ही जंगल था। क्या था? बहुत जंगल थे। अब मेट्रो बनाने का मतलब जंगल को काटना पड़ेगा, और दिल्ली की मेट्रो सबसे बड़ी मेट्रो सिटी है दिल्ली, है कि ना? इससे ज्यादा कॉम्प्लेक्स मेट्रो का नेटवर्क कहीं पर है ही नहीं पूरी दुनिया में। ये जो जंगल है इसको काटना पड़ेगा। लेकिन उस टाइम पीरियड की जो कांग्रेस की गवर्नमेंट थी उन लोगों ने क्या कहा, उन लोगों ने कहा कि भैया देखो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग जंगल तो काटेंगे, लेकिन अगर हम लोग एक जगह का एक पेड़ काट रहे हैं तो दूसरी जगह पर उसके बदले में सौ पेड़ लगाएंगे, सौ ट्रीज लगाएंगे। सस्टेनेबल डेवलपमेंट, अपना डेवलपमेंट भी करना है लेकिन एनवायरमेंट को हार्म भी नहीं करना है। समझ में आया? क्लियर? पक्की बात है। रितिका सॉरी सर लेट हो गई, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। देखो क्या बता रहा है, the Rio summit produced conventions dealing with climate change. ठीक है, अब देखो जरा ध्यान से, ये जो रियो समिट से, रियो समिट से मतलब क्या, अर्थ समिट 1992 की ये जो मीटिंग हो रही है, इससे क्या बाहर निकला सर? इससे बाहर निकले रियो डिक्लेरेशन। रियो डिक्लेरेशन बाहर निकला। सर क्या होता है रियो डिक्लेरेशन? रियो डिक्लेरेशन का मतलब हम लोगों ने बात करनी स्टार्ट करी क्लाइमेट चेंज के बारे में, है ना। हम लोग जब छोटे थे तब जब जब हम लोग महाराष्ट्र में रहते थे, मैं खुद जब महाराष्ट्र में रहता था तब हम लोगों को बोला जाता कि भैया सात जून को बारिश होनी होनी है, किसी भी हालत में सात जून को बारिश होनी है। अब जून चला जाता है, जुलाई में बारिश नहीं हो रही, जुलाई चला जाता है, जुलाई के बाद क्या आता है, जून जुलाई अगस्त, अगस्त में, अगस्त में क्या नहीं हो रही, बारिश नहीं हो रही, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रही है। ठीक है, तो ये क्या बोल रहा है, the Rio summit produce conventions dealing with climate change, biodiversity. इसने रियो डिक्लेरेशन में हम लोगों ने बोला कि हम लोगों को क्लाइमेट चेंज पे ध्यान देना, हम लोगों को बायोडाइवर्सिटी पे ध्यान देना, हमें फॉरेस्ट को बढ़ाने पे ध्यान देना, and recommended a list of development practices called agenda 21। Paper में क्वेश्चन आता है कि एजेंडा 21 कहां से निकला और एजेंडा 21 है क्या, दो क्वेश्चन आते हैं। तो एजेंडा 21 निकला है फ्रॉम द अर्थ समिट। कहां से निकला? Earth summit. अर्थ समिट किसको कहते हैं अपन? 1992 की रियो समिट को, रियो डी जेनेरियो में जो हुआ था। एजेंडा 21 क्या है? A set of, a set of 21 goals for, for environmental conservation. Environmental conservation के लिए जो अपन ने 21 गोल्स कन्वर्सेशन क्यों लिख रहा हूं मैं, कंजर्वेशन ठीक कर लेना यार, तुम लोग तो बताते भी नहीं हो, ठीक कर लो सर इसको। देखो इधर एनवायरमेंटल कंजर्वेशन के लिए, क्लियर है क्या? तो एनवायरमेंटल कंजर्वेशन के लिए जो 21 गोल्स हम लोगों ने सेट करे, ठीक है, उसको एजेंडा 21 हम लोगों ने नाम दे दिया। और इसमें क्लाइमेट चेंज, बायोडाइवर्सिटी, फॉरेस्ट्री और क्या, और बाकी ओजोन डिप्लेशन वगैरह वगैरह सबके बारे में बात हुई। लेकिन ये जो एजेंडा 21 है इसको बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज भी किया गया। सर क्यों क्रिटिसाइज किया गया? क्रिटिसाइज इसलिए किया गया क्योंकि लोगों का कहना है, क्रिटिक्स का कहना है कि एजेंडा 21 इकोलॉजी के बारे में कम, इकोलॉजी के बारे में कम, इकोलॉजी मतलब एनवायरनमेंट के बारे में कम बातें करता है और इकोनॉमी कैसे बढ़ानी है इसके बारे में ज्यादा बातें करता है, है ना। एनवायरनमेंट के बारे में बातें कम कर रहा है और इकोलॉजी के बारे में बातें ज्यादा कर रहा है, इकोनॉमी के बारे में बातें ज्यादा कर रहा है, ठीक है। In which there was a consensus of combining economic growth with ecological responsibility. Agenda 21 में बोला गया था क्या कि इकोनॉमिक ग्रोथ भी करनी है, पूरी दुनिया को पैसा बढ़ाना भी है, डेवलपमेंट भी करना है, लेकिन इकोलॉजिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझते हुए, यानी कि एनवायरमेंटल कंजर्वेशन को समझते हुए। This approach to development is commonly known as sustainable development, और इसी को सस्टेनेबल डेवलपमेंट बोला जाता है, ठीक है। The protection of global commons. अब ग्लोबल कॉमन्स क्या होता है, ध्यान सुनो। एग्जाम्पल के तौर पे तुम लोग घर में रह रहे हो, हाँ कि ना, तुम्हारे घर में एक वॉशरूम है, हाँ कि ना, उसमें तुम्हारे पापा भी जा रहे हैं, मम्मी भी जा रही है, नहाने की बात कर रहा हूँ, ठीक है, और कौन, तुम भी जा रहे हो, तुम्हारा भाई भी जा रहा है, तुम्हारे दादा भी जा रहे हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो ये क्या हो गया, कॉमन प्रॉपर्टी हो गई। अरे बोलो हाँ कि ना। ऐसे ही पूरी दुनिया की जो कॉमन प्रॉपर्टी है, पूरी दुनिया की, पूरे ग्लोब की जो कॉमन प्रॉपर्टी है, इसको अपन क्या बोलेंगे, इसको अपन बोलेंगे global commons. Sir global commons क्यों बोलते हैं अपन इसको? क्योंकि इन चीजों के ऊपर किसी एक, किसी एक एनी वन और few countries, any one और few countries does not have jurisdiction over it, does not have jurisdiction over it. मतलब किसी का, किसी के हद में नहीं आती ये चीजें, हाँ कि ना। एग्जाम्पल के तौर पे सर ग्लोबल कॉमन्स को और किस नाम से जाना जाता है, इसको जाना, जाना जाता है रेस कम्युनिस ह्यूमैनिटेटिस के नाम से, रेस कम्युनिस ह्यूमैनिटेटिस के नाम से। सर बताओ ना ग्लोबल कॉमन्स क्या है। हमारे पास चार ग्लोबल कॉमन्स है। एंटार्क्टिका, क्या एंटार्क्टिका किसी के बाप का है? क्या यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के बाप का है? नहीं है। सर क्या साउथ अफ्रीका का? नहीं है। क्या इंडिया का है? नहीं है। किसका है? पूरी दुनिया का है, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे अपन, ग्लोबल कॉमन। दूसरा एटमॉस्फेयर, क्या एटमॉस्फेयर हमारे बाप का है? नहीं है। किसका है? रशिया वालों के बाप का है? नहीं है। किसका है? चाइना वालों के बाप का है? नहीं है, सबका है, ठीक है। तीसरा अगर हम लोग बात करें किसके, ओशन फ्लोर्स के बारे में, तो ओशन फ्लोर किसके बाप की है? किसी के बाप की नहीं है, हाँ कि ना। अगर हम लोग बात करें किसकी, एंटार्क्टिका, एटमॉस्फेयर, ओशन फ्लोर और outer space. Sir outer space मतलब आउटर स्पेस मतलब अर्थ के बाहर वाली जगह, किसी की है क्या, है ना। हम भी सैटेलाइट भेज सकते हैं, चाइना भी सैटेलाइट भेज सकता है, पाकिस्तान भी सैटेलाइट भेज सकता है, साउथ ईस्ट एशिया भी भेज सकता है, अमेरिका भी भेज सकता है, रशिया भी भेज सकता है, साउथ अमेरिकन भी भेज सकते हैं, सब लोग भेज सकते हैं। तो हमारे पास चार चीजें हैं जिसको अपन क्या कहते हैं, रस कम्युनिस्ट ह्यूमैनिटेटिस कहते हैं, या फिर अपन कहते हैं इसको ग्लोबल कॉमन। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर है क्या? पक्की बात है क्या? हंड्रेड परसेंट है क्या? देखो आगे क्या बता रहा है, commons are those resources which are not owned by anyone, है ना। इन चारों के ऊपर किसी का अधिकार नहीं है, किसी की ओनरशिप नहीं है, but rather shared by community, बल्कि पूरी की पूरी दुनिया इसको शेयर करती है। एग्जाम्पल के तौर पे common room, common community centre, park, river, etcetera etcetera. बकवास कर रहा है, मैंने समझा दिया तुम्हें। There are some regions of the world which are located outside the sovereign jurisdiction of any one state and therefore require common governance by the international community. अब ध्यान सुनो, तो ये जो चार चीजें हैं, एंटार्क्टिका हो गया, एंटार्क्टिका हो गया, दूसरा कौन सा हो गया, ओशन फ्लोर हो गया, तीसरा क्या हुआ, एटमॉस्फेयर हुआ, चौथा बताओ, चौथा बताओ क्या, आउटर स्पेस हो गया। तो इसको संभालेगा कौन? यूज तो सभी कर रहे हैं, तो इसको संभालने की, इसको गवर्न करने की, इसको गवर्न कौन करेगा, इसको संभालेगा कौन, इसकी देखभाल कौन करेगा? तो इसकी देखभाल करना पूरे के पूरे ग्लोब की जिम्मेदारी है, पूरे के पूरे इंटरनेशनल कम्युनिटी की जिम्मेदारी है, हाँ कि ना। और इसी वजह से पूरे के पूरे इंटरनेशनल कम्युनिटी की जिम्मेदारी है, इसी वजह से इंटरनेशनल कोऑपरेशन चाहिए होता है इसको कंजर्व करने के लिए। इसी वजह से इंटरनेशनल कोऑपरेशन चाहिए इसको क्या करने के लिए, कंजर्व करने के लिए। क्लियर? पक्का? चले आगे, देखो क्या होता है। These are known as global commons. It includes the earth atmosphere, Antarctica, the ocean floor and outer space. Agreement such as the, बता दिया था मैंने आप लोगों को 1959 में क्या हुआ था, आप लोग बताएंगे। एंटार्क्टिक ट्रीटी हुई थी, क्या हुई थी? एंटार्क्टिक ट्रीटी हुई थी, किस लिए? एंटार्क्टिका को संभालने के लिए, ठीक है। 1987 क्या होगा, बता दिया मैंने आप लोगों को, क्या? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, बोलो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल कहां पर है? पेपर में क्वेश्चन आता है, where is Montreal? Montreal Canada में, ठीक है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ है टू सेव या to conserve what? To conserve ozone layer, ozone layer के कंजर्वेशन के लिए। तीसरा क्या है, 1991 में, वन ही है क्या? हाँ, क्या हुआ था? Antarctic environmental protocol, Antarctic environmental, paper में आता है ये क्वेश्चन, इसलिए याद रखना इसको, एनवायरमेंटल प्रोटोकॉल। और एंटार्क्टिक एनवायरमेंटल प्रोटोकॉल कब का है? 1991 का, एंटार्क्टिका को बचाने के लिए। और 1992 में अर्थ समिट हुआ। अर्थ समिट किसने करवाया था? जल्दा जरा फटाफट फटाफट से लिखकर बताओ। अर्थ समिट करवाने वाली ऑर्गेनाइजेशन का नाम जरा फटाफट फटाफट से लिखकर बताओ।
मेरे साथ एंटार्क्टिका कौन कौन चल रहा है गाइस? तेरे साथ तो नहीं जा रहे हैं, ठीक है, आगे चलते हैं। देखो, Agreements such as the 1959 Antarctic Treaty, the 1987 Montreal Protocol and the 1991 Antarctic Environmental Protocol are some of the cooperation over the global commons. और global commons के लिए ऐसे ऐसे agreements हुए। आगे आते हैं। The history of outer space as a global commons shows that the management of these areas is thoroughly influenced by north-south inequalities. अब ध्यान सुनना जो मैं बता रहा हूँ, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो बच्चों को समझ में नहीं आती है, ठीक है, ध्यान सुनना। अब क्या है, आउटर स्पेस की बात आई। सर आउटर स्पेस को क्या संभालना है, है ना, अर्थ के बाहर वाली चीजों को क्या संभालना है। अरे अर्थ के बाहर जब अपन सैटेलाइट्स भेजते हैं तो इतनी सैटेलाइट्स हो चुकी है, इतनी सैटेलाइट्स हो चुकी है कि यहां पर कचरा हो गया। इस कचरे को अपन क्या बोलते हैं, इस कचरे को अपन बोलते हैं डेब्रिस। क्या बोलते हैं, डेब्रिस, ठीक है। और स्पेस खराब हो रहा है हमारा, समझ में आया कि नहीं आया? अब जब हम लोग ने आउटर स्पेस की बात करने स्टार्ट कर दी तो नॉर्थ साउथ इनइक्वालिटीज आई। सर नॉर्थ साउथ इनइक्वालिटीज का मतलब क्या है, ये हमारी दुनिया है। हमारी दुनिया में दो टाइप की कंट्रीज है। एक कंट्रीज है जो कि वेल डेवलप्ड कंट्रीज है, एक है जो कि न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्रीज है, न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्रीज है, या इसी को अपन क्या बोलते हैं, इसी को अपन लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज बोल सकते हैं, या फिर इसी को अपन क्या बोलते हैं, अपन इन्हीं को बोलते हैं क्या, पुअर कंट्रीज या फिर डेवलपिंग कंट्रीज। अरे हाँ कि ना। तो अपने पास दो टाइप की कंट्रीज है, एक तो है डेवलप्ड कंट्रीज, दूसरी है जिसको अपन newly independent countries, LDCs, least developed countries या फिर डेवलपिंग कंट्रीज के नाम से जानते हैं, ठीक है। दुनिया में ये कंट्रीज बटी हुई है। अगर हम लोग बात करें किसकी, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका की, अगर हम लोग बात करें यूरोप की, अगर हम लोग बात करें अफ्रीका की, अगर हम लोग बात करें एशिया की, ठीक है, और अगर हम लोग बात करें किसकी, ऑस्ट्रेलिया की, और एंटार्क्टिका नीचे, एंटार्क्टिका छोड़ दो क्योंकि यहाँ पे लोग नहीं रहते, ठीक है। अब सीन क्या है, यहाँ पर दुनिया डेवलप्ड और नॉन डेवलप्ड कंट्रीज में बटी हुई है, ठीक है। जो डेवलप्ड कंट्रीज हम लोगों को देखने को मिलती है वो हम लोगों को देखने को मिलती है यहाँ, कहां पर, एक सेकंड दो। जो डेवलप्ड कंट्रीज हम लोगों को देखने को मिलती है वो कहाँ देखने को मिलती है, हम लोगों को डेवलप्ड कंट्रीज देखने को मिल रही है कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये जो नॉर्थ वाला इलाका है, नॉर्थ वाला इलाका, यहां पर हम लोगों को डेवलप्ड कंट्रीज देखने को मिलती है। सर नॉर्थ वाले इलाके में कौन कौन आता है, ये कनाडा आ गया, ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका आया, ठीक है। नीचे इसके मैक्सिको है, यहाँ पर मैक्सिको है, मैक्सिको नॉर्थ में नहीं आता, नॉर्थ में मतलब हमारे अकॉर्डिंग नॉर्थ में नहीं आता, ठीक है। यूरोप पूरा की पूरा डेवलप्ड है, ठीक है। इधर देखो, ओहो गड़बड़ कर दी क्या, थोड़ा सा ठीक करते हैं इसको, पूरा मिट गया क्या, दोबारा आते हैं।
ठीक है, अब ध्यान सुनो, और कौन बचा? यूरोप, रशिया हो गया, ठीक है, थोड़ा सा जापान वगैरह हो गया, यहाँ पे जापान वगैरह, ये सारे के सारे, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ये सारे के सारे नॉर्थ का पार्ट है। किसका पार्ट है? नॉर्थ का। और इसी वजह से अपन क्या बोलेंगे इसको? ग्लोबल नॉर्थ बोलेंगे। तो ग्लोबल नॉर्थ में कैसी कंट्रीज है? ग्लोबल नॉर्थ में कंट्रीज है जो कि डेवलप्ड है, हाँ ना? ध्यान सुनो, कौन कौन? Canada, United States of America, पूरा की पूरा यूरोप, और कौन? पूरी वो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, डेनमार्क, नॉर्वे वगैरह सब कुछ, रशिया जैसी कंट्री, जापान जैसी कंट्री, साउथ कोरिया जैसी कंट्री और ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड जैसी कंट्रीज, ये सारे के सारे डेवलप्ड कंट्रीज है। इस वजह से इनको इनको अपन क्या बोल रहे हैं? ग्लोबल नॉर्थ बोल रहे हैं। सर ग्लोबल साउथ बताओ। ग्लोबल साउथ है जो कि न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्रीज है, लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज है, पॉवर्टी बहुत ज़्यादा है, गरीबी बहुत ज़्यादा है और क्या डेवलपमेंट वगैरह नहीं है, उसको अपन कहते हैं global north. Sir global north कौन सा है? ये देखो, South America, Africa, China, India, Pakistan, South East Asia, ठीक है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इसको अपन बोलेंगे ग्लोबल साउथ। क्या बोलेंगे? Global south. तो दुनिया दो हिस्सों में बटी हुई है, ग्लोबल नॉर्थ और ग्लोबल साउथ। सर प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि इन दोनों को एनवायरमेंट को कंजर्व करना है, दोनों को, ग्लोबल नॉर्थ वालों को भी एनवायरमेंट को कंजर्व करना है, ग्लोबल साउथ वालों को भी एनवायरमेंट को कंजर्व करना है। दोनों बात करते हैं एनवायरमेंटल कंजर्वेशन की। सर प्रॉब्लम क्या है फिर? प्रॉब्लम कुछ नहीं है। प्रॉब्लम यह है कि दोनों के दोनों एनवायरमेंटल कंजर्वेशन की बात करते हैं, लेकिन ये जो ग्लोबल नॉर्थ वाले लोग हैं ये कह रहे हैं कि हम सबको इक्वल कंट्रीब्यूशन देना पड़ेगा, हम सबको इक्वल कंट्रीब्यूशन देना पड़ेगा। क्या करने के लिए? एनवायरमेंट को बचाने के लिए, एनवायरमेंट को सेव करने के लिए, कंजर्व करने के लिए। लेकिन ये जो ग्लोबल साउथ वाले लोग हैं, ग्लोबल साउथ वाले लोग, ये लोग कहेंगे क्या? ये लोग कहेंगे कि भैया देखो ऐसा है, एनवायरमेंट को खराब किसने किया? एनवायरमेंट को खराब करा इंडस्ट्रियलाइजेशन ने। इंडस्ट्रियलाइजेशन कहां पर हुआ? इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ है डेवलप्ड कंट्रीज में। इसका मतलब डेवलप्ड कंट्रीज में, इसका मतलब एनवायरमेंट को खराब करने वाले लोग कौन है? ग्लोबल नॉर्थ वाले लोग। हाँ कि ना? हम तो डेवलपिंग कंट्रीज है, हम तो अभी इंडस्ट्रियलाइजेशन कर रहे हैं, अभी तक इंडस्ट्रियलाइजेशन आया नहीं है हमारे पास, अभी तो हम लोग इंडस्ट्रियलाइजेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो पहले तो हम होंगे इंडस्ट्रियलाइज्ड, पहले हम लोग क्या होंगे? पहले हम लोग बनेंगे डेवलप्ड, और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे? एनवायरमेंटल कंजर्वेशन करेंगे। लेकिन अभी क्योंकि तुम लोगों ने, ग्लोबल नॉर्थ ने ज्यादा एनवायरमेंट को खराब किया, तो तुम्हारी ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है एनवायरमेंट को कंजर्व करने की। और अभी तो हम लोग डेवलप्ड नहीं है, तो जब हम लोग डेवलप्ड हो जाएंगे हम लोग एनवायरमेंटल कंजर्वेशन करेंगे, लेकिन, लेकिन इक्वली नहीं, इक्वली नहीं। और यहां से प्रिंसिपल निकल के आया 1992 के अर्थ समिट में ही एक प्रिंसिपल निकल के आया, 1992 के अर्थ समिट में ही एक प्रिंसिपल निकल के आया जिसको अपन कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज कहते हैं। क्या कहते हैं? Common but differentiated responsibilities. Sir ये क्या होता है कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज? क्या होता है सर ये? ध्यान सुनना क्या होता है ये।
जो ग्लोबल नॉर्थ वाले लोग हैं, इन लोगों ने एनवायरमेंट को ज्यादा खराब किया, इनको भी एनवायरमेंट को कंजर्व करना है। ग्लोबल साउथ वाले लोग भी उसी एनवायरमेंट में रहते हैं, तो इनको भी एनवायरमेंट को कंजर्व करना है। कंजर्व दोनों को करना है, मतलब कॉमन रिस्पॉन्सिबिलिटी है दोनों की। लेकिन क्योंकि ये लोग नीचे वाले लोग अभी तक डेवलप्ड नहीं है, ठीक है, इस वजह से एनवायरमेंट को कंजर्व करने की ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है नॉर्थ वालों की, और साउथ वाले करेंगे जब डेवलप हो जाएंगे तब। और इसी वजह से 1992 के अर्थ समिट से कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज का सिद्धांत या प्रिंसिपल निकला, और इसी को अपन रियो डिक्लेरेशन के नाम से भी जानते हैं। तो पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि रियो डिक्लेरेशन में क्या हुआ था, तो रियो डिक्लेरेशन में प्रिंसिपल निकला था कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज का। समझ में आया क्या, मगज में आया क्या? क्लियर? यहां तक सारी की सारी चीजें क्लियर? तो जरा दिखाओ मुझे अपने गंदे गंदे से अंगूठे और बोलो कि हाँ सर एकदम क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बोलो, चले आगे, चलो आगे आते आगे आते। कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज पहले ही समझा दिया, देखो अब पढ़ते हैं इसको। The northern countries want everyone to be equally responsible for ecological conservation. जो नॉर्थ वाली कंट्रीज है, ग्लोबल नॉर्थ वाले जो लोग हैं, ये लोग क्या चाहते हैं? ये लोग चाहते हैं कि सब लोग एनवायरमेंट को इक्वली कंजर्व करें, ठीक है। The developing countries, LDCs, newly independent countries, ये लोग क्या करें? The LDCs, newly independent countries of the south believes that the ecological degradation is the product of the industrial development undertaken by the developed countries. तो डेवलपिंग कंट्रीज कह रही है कि भैया ये जो एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन हुआ है ना, ये किसने किया? ये इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से हुआ। और इंडस्ट्रियलाइजेशन करना किसने स्टार्ट करा? इंडस्ट्रियलाइज, इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज कौन सी कंट्रीज थे? डेवलप्ड कंट्रीज, यानी कि ग्लोबल नॉर्थ वाली कंट्रीज। तो इनकी ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है क्या करने की, क्या करने की? एनवायरमेंट को कंजर्व करने की, ठीक है। आगे आते हैं, the Rio declaration at the earth summit in 1992 adopted the principle of common but differentiated responsibilities. आ गया, जो बताऊंगा वही आएगा, पेपर में भी वही आएगा। क्लियर? चले आगे, आगे आते हैं। It was accepted that the special needs of the developing countries must be taken into account in the development and interpretation of rules of international environmental law. तो अब ये बोला गया कि जब भी इंटरनेशनल एनवायरमेंटल लॉ बनेगा या इंटरनेशनल एनवायरमेंटल ट्रीटी वगैरह बनेगी, तो जो ग्लोबल साउथ वाले लोग हैं, जो कि अभी डेवलपिंग है, अभी तक डेवलप नहीं है, जो क्या है अभी डेवलपिंग है, इनकी स्पेशल नीड्स को ध्यान में रखा जाएगा। इनकी स्पेशल नीड्स को ध्यान में रखा जाएगा। क्या है सर इनकी स्पेशल नीड? कि भैया इनको अभी डेवलप्ड बनना है, और इसी वजह से ग्लोबल साउथ पे हम लोग ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगा सकते। रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं लेकिन रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं लेकिन ज्यादा नहीं लगाएंगे। क्लियर है क्या सर? कैसे ज्यादा नहीं लगाएंगे अभी बताते हैं। देखो जरा क्या बता रहा है। The 1992 United Nations Framework Convention on Climate Change UNFCCC also emphasized to protect the climate system on the basis of equity and in accordance with their common but differentiated responsibilities and capabilities. अब ये क्या है सर? 1992, 1992 में यूनाइटेड नेशंस की एक एजेंसी जिसका नाम है U N F C C C, United Nations Framework Convention on Climate Change, ये बात करती है क्लाइमेट चेंज की, ठीक है। और ये लोग क्या करना चाहते हैं, ये जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग वगैरह बढ़ रही है, है ना, मौसम कभी बिगड़ जाता है, कभी भी अच्छा हो जाता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, इसको ठीक करने की बातें करते हैं लोग। और इन लोगों ने भी कहा कि भैया इक्वालिटी के बेसिस पर हम लोग अब लॉज नहीं बनाएंगे, बल्कि हम लोग जो लॉज बनाएंगे वो इक्विटी के बेसिस पे बनाएंगे। सर इक्विटी और इक्वालिटी के बेसिस में डिफरेंस क्या है? बहुत इजी डिफरेंस है। तुम लोगों ने व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे एक पिक देखी होगी जहां पर क्या होता है, जहां पर एक स्टेडियम है और सब लोग मैच देख रहे होते हैं, ठीक है। होता क्या है, ये एक एक बॉक्स होता है, इसके ऊपर एक बंदा खड़ा है मैच देखने के लिए, दूसरा बॉक्स है, इसके ऊपर एक बंदा खड़ा है मैच देखने के लिए, और तीसरा बॉक्स है जिसके ऊपर एक बंदा खड़ा है मैच देखने के लिए, लेकिन उसको दिख नहीं रहा। इसको कहते हैं अपन इक्वालिटी। इक्वालिटी का मतलब सबको बराबर मिला, ठीक है। इक्विटी का मतलब क्या होता है? इक्विटी का मतलब होता है कि भैया मैच देखना है तीनों को, ये स्टेडियम है, यहां पर मैच चल रहा है और मैच देखना है किसको, तीनों को, लेकिन इस बंदे की हाइट बहुत लंबी है, इसको जरूरत ही नहीं है बॉक्स की, तो इसको बॉक्स मत दो। इस बंदे को बॉक्स की जरूरत है क्योंकि इसकी हाइट थोड़ी सी छोटी है। और तीसरा बंदा जो है इसको क्या है, दो बॉक्स की जरूरत है, इसको कहते हैं इक्विटी। तो United Nation Framework Convention on Climate Change कह रहा है कि हम लोग जब भी कोई लॉ बनाएंगे तो वो इक्विटी के बेसिस पे बनाएंगे, इक्वालिटी के बेसिस पर नहीं बनाएंगे, ठीक है। इक्वालिटी के बेसिस पर नहीं बनाएंगे, इक्विटी के बेसिस पर बनाएंगे। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर यहां तक? पक्की बात? जरा दिखाओ अपने गंदे गंदे से अंगूठे और बोलो कि हाँ सर क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। डन। आगे आते हैं क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो प्रोटोकॉल समझो। क्योटो प्रोटोकॉल बात करता है, सबसे पहले बात करते हैं अपन कि क्योटो कहां पर है सर। तो क्योटो जो है वो जापान में है। सर किस बारे में बात बात करता है ये क्योटो प्रोटोकॉल? 1997 में एक मीटिंग हुई जापान में, क्योटो में, ठीक है। और यहां पर बात हुई कि भैया ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है। ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने की वजह से क्या हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, बायोडाइवर्सिटी खत्म हो रही है, एनवायरनमेंट जो है वो खराब हो रहा है, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन वगैरह हो रहा है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इस क्योटो प्रोटोकॉल में 1997 में बोला गया कि ग्लोबल वार्मिंग का रीजन क्या है, what is the reason of global warming. तो सब लोगों ने बोला कि ग्लोबल वार्मिंग का सबसे बड़ा रीजन, बहुत बड़ा रीजन जो है वो ग्रीन हाउस गैसेस है। क्या है? ग्रीन हाउस गैसेस और GHGs are the major reason of global warming, ठीक है। सर कौन से कौन से होते हैं ग्रीन हाउस गैसेस? मीथेन हो गया जिसको अपन सी एच फोर के नाम से भी जानते हैं, और कौन सा हो गया, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हो गए, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स हो गए, लिख दूं क्या, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हो गए, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स हो गए, ठीक है, तो ये सारे के सारे क्या है, ये सारे के सारे क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स, मीथेन गैस, इससे क्या होता है, इससे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है। तो क्योटो प्रोटोकॉल जो नाइनटीन नाइनटी, नाइनटीन नाइनटी सेवन पे, नाइनटीन नाइनटी सेवन में जो साइन होगा, साइन होगा, ठीक है, ये ग्लोबल वार्मिंग को बचाने के लिए साइन हो रहा है। ये ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को, एमिशन को कट करने के लिए साइन होगा। सर इसमें होगा क्या, इसमें हर कंट्री, हर कंट्री के लिए एक लिमिट सेट कर दी जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पे मान लो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका हर साल 3.8 टन्स का, 3.8 टन्स का average green house gases emit करता है, तो इसके ऊपर लिमिटेशन लगाई जाएगी कि भैया 2024 में तूने इतना एमिशन किया, अगले साल तेरा एमिशन 3.5 टन्स होना चाहिए। समझ में आया कि नहीं? तो ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को क्या करा जा रहा है, कट करने की बातचीत कर रही है इसमें। क्लियर? इसका मतलब क्या है कि क्योटो प्रोटोकॉल जो है, अच्छा दूसरी चीज, क्योटो प्रोटोकॉल से, क्योटो प्रोटोकॉल से जो डेवलपिंग कंट्रीज है, जो डेवलपिंग कंट्रीज है sir, developing countries as in India, China, इनको बाहर रखा गया है। इसका मतलब India and China have been exempted from the Kyoto protocol. Sir क्यों? क्योंकि क्योटो प्रोटोकॉल काम करता है ऑन द प्रिंसिपल ऑफ, मैं नहीं बताऊंगा आप लोग बताएंगे, on the principle of what? Common but differentiated responsibilities, differentiated responsibilities. समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, मतलब क्या है, मतलब इंडिया और चाइना जैसी कंट्रीज अभी डेवलपिंग कंट्रीज है, पहले इनको डेवलप्ड हो जाओ फिर इनके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस लगाएंगे। अभी से रेस्ट्रिक्शंस लगाएंगे तो वो तो मानेंगे ही नहीं। समझ में आया कि नहीं? ठीक है, देखो जरा क्या बता रहा है। The Kyoto protocol is an international agreement setting targets for industrialized countries to cut their greenhouse gas emissions. Greenhouse gas emission को कट करने के लिए ये एग्रीमेंट हुआ है। The protocol was agreed in 1997 in Kyoto in Japan based on the principles set out by UNFCCC. और यूएनएफसीसीसी ने कौन सा प्रिंसिपल सेट आउट किया? कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो कि 1992 से निकला है, रियो डिक्लेरेशन से निकला है। क्लियर? डन। आगे आए, आगे आते हैं कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज। अब ये क्या है कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज, आइए इसके बारे में बात करते हैं। Common property represents common property for the group. It represents common property for the group, but with a rule that members of the group have both rights and duties with respect to the nature, levels of use of a given resource, etc. A combination of factors including privatization, agricultural inten-, intensification, population growth and ecosystem degradation have caused common property to dwindle in size, quality and availability to the poor in much of the world. अब ध्यान सुनो, कॉमन प्रॉपर्टी क्या है? कॉमन प्रॉपर्टी उस चीज को बोलते हैं अपन जिसके ऊपर एक से ज्यादा बंदे का हक हो। एग्जाम्पल के तौर पे पहले इंडिया में शेड्यूल्ड ट्राइब्स बड़े मजे से रहते थे, आदिवासीज बड़े मजे से रहते थे। अचानक से ब्रिटिशर्स आए और ब्रिटिशर्स ने आकर बोला कि भैया ये जो जंगल जिसमें तुम रह रहे हो ये तुम्हारी प्रॉपर्टी नहीं है, हमारी प्रॉपर्टी है। इंडिया 1947 में आज़ाद हुआ, इंडिपेंडेंट हुआ, ठीक है। अचानक से इन लोगों को बोल दिया गया कि भैया ये जो जंगल जहां पर तुम लोग रह रहे हो इस पे तुम्हारा हक नहीं है, गवर्नमेंट का हक है। समझ में आया कि नहीं? तुम्हारा हक नहीं है, किसका हक है? गवर्नमेंट का हक है जंगल के ऊपर, ठीक है। लेकिन बहुत सारे जंगल ऐसे थे जिसको अपन सेक्रेड ग्रूव्स की तरह मानते थे। सर सेक्रेड ग्रूव्स मतलब, मतलब बहुत सारे जंगल ऐसे होते हैं जिसको, जिसकी मान्यता है कि यहाँ पर कोई देवी देवता रहते थे, देवी देवता रहते थे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर तुम लोगों ने पढ़ा होगा पंपा देवी के बारे में, हिस्ट्री में पढ़ा है ना पंपा देवी के बारे में, विजयनगर, ठीक है। तो वहाँ के फॉरेस्ट जो है वो वर्शिप करते हैं पंपा देवी वगैरह की, ठीक है। तो सेक्रेड ग्रूव्स क्या होते हैं? सेक्रेड ग्रूव्स ऐसी जगह होते हैं जो कि मान्यताओं के अनुसार, रिलीजन के अनुसार क्या माने जाते हैं कि भैया ये सेक्रेड है, ये पवित्र है और इसको काटा वगैरह नहीं जाना चाहिए। गवर्नमेंट भी उस चीज़ को समझती है और लोग भी उस चीज़ को समझते हैं। तो गवर्नमेंट की भी प्रॉपर्टी है वो, लोगों की भी प्रॉपर्टी। लोगों का मानना है कि भैया हम लोग तो कई जनरेशन से यहाँ पर रह रहे हैं। तो ऐसी प्रॉपर्टी को संभालने का जो काम है वो किसका, वो गवर्नमेंट का भी है और लोकल लोगों का भी है। इसी को अपन कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज कहते हैं। लेकिन जैसे जैसे प्राइवेटाइजेशन बढ़ता गया, जैसे जैसे क्या एग्रीकल्चरल इंटेंसिफिकेशन बढ़ता गया, यानी कि एग्रीकल्चर अपन ज़्यादा करने लग गए, जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती गई, तो होता क्या गया कि the quality of national, the quality of what, क्या बोलते हैं अपन इसको, sacred groves, the the quality of common property कम होती चलेगी, साइज इसका कम होता चला गया, इट ड्विंडल्ड इन साइज, ठीक है। और अब बहुत कम कॉमन प्रॉपर्टीज दुनिया में बची हुई है। यहाँ तक सारी की सारी चीज़ें क्लियर है तो ज़रा फटाफट फटाफट से दिखाओ मुझे अपने गंदे गंदे से अंगूठे और बोलो कि हाँ सर समझ में आ गया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, यहाँ से क्वेश्चन वैसे भी नहीं आता, ठीक है, टेंशन मत लो, मैंने नहीं देखा अभी तक। आगे आते हैं, India stand on environmental issues. सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों का पेपर में अगर कोई बनेगा, छह मार्क्स का अगर कोई क्वेश्चन बनेगा अगर, या फिर चार मार्क्स का कोई क्वेश्चन बनेगा, मुझे लगता है कि यहाँ से आप लोगों को देखने को मिल सकता है चार मार्क का क्वेश्चन। ज्यादातर मुझे लगता है चार मार्क का क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलेगा, और अगर देखने को मिलेगा तो India stand on environmental issues के बारे में क्वेश्चन आ सकता है। अब इसको ध्यान से समझना बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। इंडिया क्या कहता है एनवायरमेंट के बारे में, इंडिया क्या कह रहा है एनवायरमेंट के बारे में। सबसे पहली चीज, इंडिया एनवायरमेंट के बारे में बहुत ज्यादा क्या है, उत्सुक है। इंडिया बहुत सारे प्रोग्राम्स में पार्टिसिपेट करता है जो कि एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन की बात करता है, जो कि एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन की बातें करते हैं। Okay sir, done done done. दूसरी चीज, इंडिया को बाहर रखा गया था 1997 के क्योटो प्रोटोकॉल से, क्योटो प्रोटोकॉल से, क्या करा गया था इंडिया को? एग्जेम्प्ट किया गया था। लेकिन फिर भी इंडिया क्या करता है, 2002 में या अगस्त 2002 में इंडिया क्योटो प्रोटोकॉल पे साइन कर देता है। और सिर्फ साइन नहीं करता, इंडिया क्योटो प्रोटोकॉल पे, प्रोटोकॉल का मतलब क्या होता है? ट्रीटी, लॉ, ठीक है। इंडिया क्योटो प्रोटोकॉल पे साइन भी कर देता है और उसको रैटिफाई भी करता है। सर रैटिफाई का मतलब, रैटिफाई का मतलब इंटरनेशनल ट्रीटी अपन ने साइन तो कर दी, ठीक है, लेकिन अपने देश में आकर अपने पार्लियामेंट में उसको पास भी तो करना होता है, ठीक है। तो इंडिया ने साइन भी 2002 में ही करा और रैटिफाई भी 2002 में करा। 2002 में किसकी सरकार थी? अटल बिहारी वाजपेयी की एनडीए 2 की सरकार चल रही है, ठीक है। अच्छा, फिर अपन आगे आते हैं और क्या कर रहा है सर इंडिया? इंडिया ने 2005 की बात है, 2005 में जी एट की एक मीटिंग चल रही थी। जी एट की क्या चल रही थी? मीटिंग चल रही थी। सर ये जी एट क्या है? इसको अपन कहते हैं ग्रुप ऑफ एट। क्या कहते हैं? Group of eight. और ये जो ग्रुप ऑफ एट है इसमें वेल डेवलप्ड कंट्रीज का ग्रुप है, ये डेवलप्ड कंट्रीज का ग्रुप है। सर इंडिया पार्ट है क्या इसका? नहीं, इंडिया जी एट का पार्ट नहीं है, इंडिया जी ट्वेंटी का पार्ट है। समझ में आया कि नहीं? ये ग्रुप ऑफ एट है। सर इसमें कौन सी कौन सी कंट्रीज आती है? इसमें आता है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, इसमें आता है कनाडा, इसमें आता है कौन? फ्रांस, इसमें आता है यूनाइटेड किंगडम, इसमें आता है जर्मनी, इसमें आता है इटली, इसमें आता है Japan. Japan is the only Asian country. कितने हो गए? 1 2 3 4 5 6 7, और इसमें आता है रशिया, ठीक है। रशिया पहले जी एट का पार्ट था, बाद में रशिया को बाहर निकाल दिया गया था 2014 में। तो अब ये जी एट, जी एट नहीं है, इसको अब जी सेवन के नाम से जाना जाता है। लेकिन हम लोग बात कर रहे हैं क्योंकि कब की? 2005 की। तो 2005 में जी एट की मीटिंग हुई थी और जी एट की मीटिंग में ये लोग बोल रहे थे कि भैया अब रेस्ट्रिक्शंस जो है, रेस्ट्रिक्शंस वो इंडिया चाइना जैसी कंट्रीज पे भी लगानी चाहिए, यानी कि लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज पर, और कौन सा न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्रीज पर भी रेस्ट्रिक्शंस लगानी चाहिए। तो इंडिया क्या कहता है इनको? इंडिया कहता है अच्छा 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 रेस्ट्रिक्शन लगाएगा, आइए बताता हूँ। इंडिया ने क्या करा, इंडिया ने कहा इनको कि भैया ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन की अगर हम लोग बात करें, ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन की अगर बात करें, हम लोग लेते हैं सन 2000 को, यानी कि 2000 ईयर की बात करते हैं। तो 2000 ईयर 2000 में जो डेवलप्ड कंट्रीज है, जो डेवलप्ड कंट्रीज है, इनका अगर हम लोग एवरेज एमिशन देखें, एवरेज, कम ज्यादा नहीं, एवरेज देख रहे हैं, एवरेज एमिशंस को देखें तो तुम्हारा एवरेज एमिशन है कितना? 3.8 मिलियन टन्स।
एक साल का, सिर्फ कौन सा का, सिर्फ सन 2000 का। और अगर हम लोग इंडिया का देखें, इंडिया का, तो इंडिया का सन 2000 में जो ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन है वो है सिर्फ और सिर्फ कितना, 0.9 मिलियन टन्स, मतलब तुमसे आधे से भी कम, तुमसे आधे से भी कम। और इंडिया कह रहा है कि 2030 में, 2030 आते आते हमारा जो ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन होगा वो कितना होगा, 1.6 मिलियन टन। मतलब, मतलब तुम्हारा जितना अभी है 2000 में, उससे आधा भी नहीं, आधे से भी कम हमारा होगा 2030 में। तो इंडिया ने एक स्टेटमेंट दिया। इंडिया ने क्या कहा, इंडिया ने कहा कि जितना ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन डेवलप्ड कंट्रीज करती है, कौन करती है, डेवलप्ड कंट्रीज, इसका टाइनी फ्रैक्शन भी डेवलपिंग कंट्रीज नहीं करती। ठीक है, तो रेस्ट्रिक्शन को तो हम मानेंगे नहीं। क्लियर है, पक्की बात है, 100%। अरे बोलो बाबा, चले आगे। आगे देखो जरा क्या बता रहा है ये, आगे जरा देखो क्या बता रहा है। अच्छा, इंडिया ने सर ये सब कुछ किया, और क्या कर रहा है सर इंडिया ने? देखो हम लोगों ने देखा कि इंडिया क्या क्या कर रहा है। इंडिया एनवायरनमेंट के बारे में बहुत ज्यादा कंसर्न है, ठीक है सर। दुनिया भर में जहां जहां पर एनवायरनमेंट के प्रोग्राम्स होते हैं, इंडिया उसमें जाकर पार्टीशन, पा-, पार्टिसिपेट करता है, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन की बात करता है। अगस्त 2002 में इंडिया ने क्योटो प्रोटोकॉल पे साइन भी किया, उसको रेटिफाई भी किया। 2005 में इंडिया ने क्या करा, कहा गया, क्या गया, 2005 में जो 2005 में जो जी, जी एट की मीटिंग चल रही थी, जी एट की मीटिंग में ये लोग बोल रहे थे कि least developed countries, newly independent countries के ऊपर भी रेस्ट्रिक्शंस लगाने चाहिए, लेकिन इंडिया ने डेटा दे दिया पूरा के पूरा। ठीक है, अब क्या हो रहा है, इंडिया ने और क्या किया, इंडिया ने 2001 में, इन 2001 इंडिया ने एक एक्ट पास करा और इस एक्ट का नाम है एनर्जी एक्ट, एनर्जी एक्ट 2001। सर किसके लिए? For energy efficiency, for energy efficiency. अच्छा सर, और क्या किया सर इंडिया ने 2003 में, इन 2003 इंडिया ने एक और एक्ट पास करा, एक और एक्ट पास करा। सर कौन सा एक्ट? इंडिया ने एक्ट पास करा इलेक्ट्रिसिटी एक्ट, इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003। सर ये एनर्जी एक्ट तो था किसके लिए? एनर्जी एफिशिएंसी के लिए। Electricity act for the use of renewable energy, ताकि रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल किया जाए, solar energy type renewable energy का इस्तेमाल किया जाए। ठीक है, इंडिया का रिन्यूएबल एनर्जी प्रोग्राम, इंडिया का रिन्यूएबल एनर्जी प्रोग्राम is one of the largest in the world, is one of the largest in the world. समझ में आया कि नहीं आया? दुनिया में one of the largest renewable energy का प्रोग्राम है इंडिया का। सर और बताओ ना, इंडिया की नेशनल ऑटो फ्यूल पॉलिसी है जो कि क्लीनर फ्यूल के बारे में बात करती है। और 2011-12 में, 2011-12 में इंडिया ने क्या करा, इंडिया ने नेशनल पॉलिसी फॉर बायोडीजल की बात करी, फॉर बायोडीजल की बात करी, और ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 11 मिलियन हेक्टर्स का लैंड, का जमीन इंडिया ने रेडी कर रखा है for the use of, for the production of biodiesel, ताकि एनवायरनमेंट में पॉल्यूशन ना हो। समझ में आया कि नहीं? तो ये सारी की सारी चीजें अपने को लिखनी है जब पेपर में क्वेश्चन आएगा किसके बारे में, कि इंडिया का स्टैंड क्या है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, देखो क्या बता रहा है, the Indian government is already participating in global efforts through a number of programmes. India's national auto fuel policy mandates cleaner fuels for vehicles. ठीक है, the energy conservation act passed in 2001 outlines initiatives to improve energy efficiency. The Electricity Act 2003 encourages the use of renewable energy. Clear? ध्यान सुनना सर, कैसे याद रखे, हम कंफ्यूज हो जाएंगे सर एनर्जी एक्ट 2001 का है या 2003 का है। याद रखना पहले एनर्जी आती है उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी आती है। तो एनर्जी एक्ट 2001, इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003, समझ में आया क्या? अरे मगज में आया क्या? क्लियर है क्या? यहां तक सारी की सारी चीजें क्लियर है तो जरा दिखाओ मुझे अपने गंदे गंदे से अंगूठे और बोलो कि हाँ सर एकदम क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चले आगे, आगे आए, आगे आते हैं। India is also of the view that the SAARC countries. अब देखो इंडिया क्या कह रहा है, हमारे पास साउथ एशिया का एक ऑर्गेनाइजेशन है। साउथ एशिया का क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है हमारे पास, और इस साउथ एशिया के ऑर्गेनाइजेशन का नाम है सार्क। सार्क कब बना है? 1985 में बना है, हाँ कि ना। South Asian Association for Regional Cooperation. कितनी कंट्रीज है इसमें? 8 कंट्रीज है। कौन सी कौन सी कंट्रीज है? हम, हमें सब कंट्रीज के बारे में पता है कि इसमें इंडिया है, इसमें पाकिस्तान है, इसमें श्रीलंका है, इसमें नेपाल है, इसमें भूटान है, इसमें बांग्लादेश है, हाँ कि ना, और कौन है इसमें? अफगानिस्तान है और मालदीव्स है। ठीक है, तो ये 8 कंट्रीज का ग्रुप है। इंडिया क्या कह रहा है? इंडिया कह रहा है कि हम सारे के सारी स्टा-, सार्क कंट्रीज को इकट्ठा आना चाहिए, और जब भी एनवायरमेंट की बात हो तो एनवायरमेंट के ऊपर हम सबका स्टैंड सेम होना चाहिए, हम सबका स्टैंड सेम होना चाहिए ताकि हमारे पे ग्लोबल प्रेशर ना पड़े, ताकि हमारे पे ग्लोबल प्रेशर ना पड़े। क्लियर है क्या? देखो जरा क्या बता रहा है। India is also of the view that SAARC countries should adopt a common position on major global environmental issues so that the region's voice carries greater weight, ताकि हमारे लोग बात भी सुने और हमारे पे ग्लोबल प्रेशर ना पड़े। क्लियर है?
पक्का हंड्रेड परसेंट डन दना डन। चलो आगे आते हैं। एनवायरमेंटल मूवमेंट्स, एनवायरमेंटल मूवमेंट्स के बारे में समझो, बहुत इंपॉर्टेंट है, वन और मेनी, ठीक है। देखो हमारे पास बहुत अलग अलग टाइप के एनवायरमेंटल मूवमेंट्स है, जैसे कि हम लोग देखेंगे फॉरेस्ट मूवमेंट्स के बारे में, फॉरेस्ट मूवमेंट्स, जैसे कि हम लोग देखेंगे किसके बारे में, आ, किसके बारे में, मूवमेंट अगेंस्ट मेगा डैम्स देखेंगे अपन, अपन देखेंगे किसके बारे में, movement, movement against mining industries या मिनरल इंडस्ट्रीज, ठीक है। बहुत सारे एनवायरमेंटल मूवमेंट्स हैं, है ना, चिपको मूवमेंट, नर्मदा बचाओ आंदोलन, जैसे इंडिया की बात करें अगर हम लोग, ठीक है, movement to save the Franklin river, etcetera etcetera. लेकिन इन सबको हम लोग इकट्ठा एनवायरमेंटल मूवमेंट कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन ये है कि सर ये जो एनवायरमेंटल मूवमेंट है, एनवायरमेंट को बचाने का जो मूवमेंट है, एनवायरमेंटल मूवमेंट, ये करता कौन है? तो एनवायरमेंटल मूवमेंट गवर्नमेंट भी करती है, लेकिन गवर्नमेंट से ज्यादा एनजीओज, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस और लोकल पीपल, लोकल पीपल क्या करते हैं, एनवायरमेंटल मूवमेंट्स करते हैं। सर क्या एनवायरमेंटल, एनवायरमेंटल मूवमेंट्स के लिए इंटरनेशनल कोऑपरेशन नहीं होता? हाँ, इंटरनेशनली भी ये होता है, इंटरनेशनली भी लोग कोऑपरेट करके, इंटरनेशनली भी लोग कोऑपरेट करके क्या करते हैं, एनवायरमेंटल मूवमेंट्स करते हैं, लेकिन ज्यादातर एनवायरमेंटल मूवमेंट्स लोकल पीपल करते हैं, ठीक है। देखिए जरा क्या बता रहा है, environmental movements are led by groups of environmentally conscious volunteers working in different parts of the world, ठीक है। आगे आते हैं, some of them work at international level but most of them work at the local level. कुछ कुछ लोग इंटरनेशनल लेवल पर भी काम करते हैं, लेकिन ज्यादातर लोकल लेवल पर काम किया जाता है। The forest movements of South in Mexico, Chile, Brazil, Malaysia, Indonesia, continental Africa and India are face, are faced enormous pressures. देखो अगर हम लोग बात करें किसकी, फॉरेस्ट मूवमेंट्स की, पहले बात करते हैं हम लोग फॉरेस्ट मूवमेंट्स की, ठीक है। तो फॉरेस्ट मूवमेंट्स किसके लिए होंगे? To save the forest, to save forest of course. इसका क्लासिक एग्जांपल क्या है हमारे पास इंडिया में ही, इसका क्लासिक एग्जांपल उत्तराखंड से एक क्लासिक एग्जांपल है इसका, उत्तराखंड के चमोली से इसका एक बहुत क्लासिक एग्जांपल है। कौन सा, कौन सा? चिपको मूवमेंट। सर ये चिपको मूवमेंट क्या था, चिपको मूवमेंट कब हुआ? चिपको मूवमेंट का ईयर है 1973। सर चिपको मूवमेंट स्टार्ट किसने करा था? याद रखना चिपको मूवमेंट विमेन ने स्टार्ट किया था। पिछले साल सीयूटी में क्वेश्चन आया था कि विमेन जो है ये रिलेटेड नहीं है किससे, women are not related with Chipko movement, गलत आंसर है, ठीक है। स्टार्ट ही किसने करा? औरतों ने स्टार्ट किया चिपको मूवमेंट। क्या हुआ था इसमें बात करेंगे, ठीक है। इसका हेड कौन था sir, who was the head of this movement? तो इस मूवमेंट के हेड थे सुंदरलाल बहुगुणा।
सुंदरलाल बहुगुणा इसके हेड थे। सर हुआ क्या था इसमें? कुछ नहीं हुआ था, पेड़ काटा जा रहा था। सर पेड़ कौन काटने आ रहा था? पेड़ काटने आ रहे थे या जंगल काटने आ रहे थे, कौन? कौन? स्पोर्ट्स मैन्युफैक्चरर। एक स्पोर्ट्स मैन्युफैक्चरर था जिसको कॉन्ट्रैक्ट दे रखा था गवर्नमेंट ने। कॉन्ट्रैक्ट दे रखा था किसने? गवर्नमेंट ने। क्या करने के लिए? जंगल वगैरह काटने के, ताकि, ताकि वो स्पोर्ट्स मैन्युफैक्चरर स्टंप, स्टंप्स बना सके, बैट्स बना सके, बेसबॉल बैट्स बना सके, गिल्लियाँ बना सके, हॉकी स्टिक्स बना सके, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ठीक है, जब इसको काटने के लिए गए तो औरतें खड़ी हो गई और औरतों ने क्या कर दिया, हक कर लिया किसको? किसको? इस पेड़ को, और कहा कि भैया इसको काटने से पहले हमें काटो। चिपको मूवमेंट 1973। ठीक है, इसी तरीके से हम लोग क्या देखते हैं, हम लोग देखते हैं movements against, movements against mega dams. याद रखना जितने भी मेगा डैम मूवमेंट्स होते हैं, डैम के अगेंस्ट में जितने भी मूवमेंट हो रहे हैं, वो सारे के सारे प्रो रिवर मूवमेंट्स भी होते हैं, वो सारे के सारे प्रो रिवर मूवमेंट्स भी होते हैं। सर प्रो रिवर मूवमेंट्स का क्या मतलब है? प्रो रिवर मूवमेंट्स का मतलब रिवर को बचाने का मूवमेंट भी होता है। डैम कहां पे बनेगा? रिवर के ऊपर ही तो बनेगा डैम, आगे ना सर। लेकिन लोग क्यों प्रोटेस्ट करते हैं डैम के अगेंस्ट में? डैम बनना तो अच्छी चीज है ना। हाँ देखो, मान लो ये रिवर है, क्या है ये? रिवर है। हाँ सर रिवर है। ये क्या है? ये डैम बना दिया। डैम की वजह से क्या होता है, रिवर की टोपोग्राफी चेंज होती है, रिवर की टोपोग्राफी चेंज हो जाती है। सर रिवर की टोपोग्राफी का चेंज मतलब क्या? रिवर सेडिमेंट्स वगैरह लेकर जा रही है, ठीक है, रिवर की मरीन लाइफ वगैरह है, यहाँ का पानी कम होता जा रहा है, यहाँ पे पानी बढ़ता जा रहा है, ठीक है, सेडिमेंट्स यहीं पर डिपॉजिट हो रहे हैं, ठीक है, यहाँ की रिवर सूखती जा रही है। प्लस डैम वगैरह लगाने के लिए क्या होता है, डैम वगैरह लगाने के लिए बहुत बड़ा एरिया चाहिए अपने को, बहुत मतलब बहुत बड़ा एरिया चाहिए, जिसकी वजह से डिस्प्लेसमेंट ऑफ पीपल होता है, जो आके रहने वाले लोग हैं उनको हटाया जा रहा है। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, और क्या, और रिवर के साथ नाइंसाफी है, रिवर का ओवर यूज हो रहा है, है ना, ओवर यूज ऑफ रिवर हो रहा है, ठीक है। प्लस क्या हो रहा है, वहां की जमीन वगैरह भी खराब हो रही है, है ना, मरीन लाइफ को खतरा है, मरीन लाइफ एंडेंजर हो जाती है। अरे बोलो ना, ठीक है। तो जितने भी मेगा डैम मूवमेंट्स होते हैं वो प्रो रिवर मूवमेंट्स या रिवर को बचाने के मूवमेंट्स भी होते हैं। सर इसका एग्जांपल दो ना। सबसे पहला फर्स्ट, अगर हम लोग बात करें फर्स्ट प्रो रिवर मूवमेंट अगर हम लोगों को कहीं पर दिखता है तो वो, वो हमें देखने को मिलता है ग्लोबल नॉर्थ में। सर ग्लोबल नॉर्थ में, हाँ ग्लोबल नॉर्थ में हम लोगों को एक प्रो रिवर मूवमेंट देखने को मिलता है, और ये था the movement To save, to save the Franklin river. कौन से रिवर को? फ्रैंकलिन रिवर। पेपर में क्वेश्चन आ सकता है कि फ्रैंकलिन रिवर कहां पर है, तो फ्रैंकलिन रिवर ऑस्ट्रेलिया में है। और मैंने आप लोग को बता दिया था कि Australia is the part of global north. ठीक है सर, इंडिया का कोई एग्जांपल दो ना बढ़िया सा। इंडिया का भी एग्जांपल है बढ़िया सा। क्या इंडिया का एग्जांपल है? नर्मदा बचाओ आंदोलन, एनबीए। पेपर में एनबीए आए तो घबराना नहीं है कि एनबीए क्या है, है ना, नर्मदा बचाओ आंदोलन है, नर्मदा बचाओ आंदोलन। सर इसका वो तो बताओ, नर्मदा बचाओ आंदोलन का क्या वो तो बताओ, ईयर 2002, ठीक है, 2002 या 2004 एक बार चेक कर लेना। ठीक है सर, नर्मदा बचाओ आंदोलन में क्या हुआ था? डैम बन रहा था। सर कौन सा डैम? सरदार सरोवर डैम बन रहा था, सरदार सरोवर डैम बन रहा था। और ये एक डैम नहीं थे, इसमें बहुत सारे डैम्स बन रहे थे। ठीक है, नर्मदा रिवर पे बन रहे थे, नर्मदा रिवर के ट्रिब्यूटरीज पे बन रहे थे, गुजरात में, मध्य प्रदेश में और महाराष्ट्र में, तीनों में बन रहे थे। सर तो लोगों ने क्या करा इसका, इसके आगे इसमें प्रोटेस्ट करा। सर इसका हेड कौन था इस प्रोटेस्ट का? तो इस प्रोटेस्ट का हेड या हेड एक लेडी है जिनका नाम है मेधा पाटकर, और आमिर खान का भी नाम इसके साथ इनमें इसमें जुड़ता है। क्लियर है, पक्की बात है। ठीक है सर, दो मोमेंट देख लिया अपन ने, और बताओ सर तीसरा मोमेंट है movement against, movement against mineral industries. अच्छा सर इसमें क्या है, हम सबको पता है कि ग्लोबलाइजेशन बढ़ने की वजह से, ग्लोबलाइजेशन बढ़ने की वजह से जो एमएनसीज है वो क्या करती है, अलग-अलग देशों में काम करती है। ऐसी ही एक एमएनसी थी, एग्जांपल देता हूं मैं तुम लोगों को, ठीक है। अच्छा, मूवमेंट अगेंस्ट मिनरल इंडस्ट्रीज में क्या होगा, मिनरल इंडस्ट्री यानी कि माइनिंग इंडस्ट्री भी होती है, माइनिंग इंडस्ट्री भी होती है। सर ये लोग क्या करते हैं, ये लोग एक्सट्रैक्शन करते, एक्सट्रैक्शन ऑफ मिनरल्स करते from within the earth, from within the earth, ठीक है, लैंड माइंस वगैरह का इस्तेमाल करते हैं,
क्या करना है देखो अड्डा 247 यहाँ पर सर्च करना है, 24/7 सर्च करना है।
ठीक है। और क्या करते हैं,
बेटा जैसे
extraction of minerals from within the earth करते हैं, लैंड माइंस वगैरह करते हैं। और क्या करते हैं लोग, ये लोग केमिकल्स का इस्तेमाल वगैरह करते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से पॉल्यूशन वगैरह बहुत ज़्यादा हो जाता है। प्लस डिस्प्लेसमेंट ऑफ पीपल तो है ही, डिस्प्लेसमेंट ऑफ पीपल सार्वजनिक है, सरकारी है, कहीं पर भी लिख दो, डिस्प्लेसमेंट ऑफ पीपल भी होता है। अच्छा सर एग्जाम्पल दीजिए सर, एग्जाम्पल देते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम लोग बात करते हैं किसकी, हम लोग बात करते हैं फिलीपींस की। सर फिलीपींस में क्या हुआ था, फिलीपींस में एक मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन गया था, एक एमएनसी गई थी, क्या करने के लिए, क्या करने के लिए, माइनिंग करने के लिए। सर ये माइनिंग करने के लिए जो ये जो कॉरपोरेशन गई है, ये जो कंपनी गई, इसका नाम क्या था, इसका नाम था वेस्टर्न माइनिंग कॉरपोरेशन, क्या नाम था इसका?
पचास घंटे के अंदर अगर तो मैं ये बोलूँगा कि कर दीजिए उसके बेनिफिट आपको मेरे भाई
Western mining corporation. Sir short form में डब्ल्यूएमसी। सर ये कहाँ की कंपनी थी? ये कंपनी थी ऑस्ट्रेलिया की। कहाँ की? ऑस्ट्रेलिया की कंपनी थी। और फिलीपींस वाले लोगों ने इनके अगेंस्ट में क्या करके, इनके अगेंस्ट में प्रोटेस्ट करके इनको यहाँ से भगा दिया। और यही नहीं, जब ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया में ये वेस्टर्न माइनिंग कॉरपोरेशन काम कर रही थी, ठीक है, लोगों ने इसके अगेंस्ट में ऑस्ट्रेलिया में भी प्रोटेस्ट करा,
डिटेल्स हैं उनको आप लोगों को आपको कर देना उसके बाद मैं आपको
ठीक है। क्यों प्रोटेस्ट करा सर? क्योंकि वेस्टर्न माइनिंग कॉरपोरेशन माइनिंग करने के लिए ऑस्ट्रेलिया के जो इंडिजिनस पीपल थे, जो वहां के मूल निवासी थे, उनका डिस्प्लेसमेंट हो रहा था,
तो आपको
उनका डिस्प्लेसमेंट हो रहा था। लोगों ने प्रोटेस्ट करा और इनका काम वहां पर भी बंद करवा दिया। तो अपन ने तीन अलग अलग मूवमेंट्स देखे, अपन ने फॉरेस्ट मूवमेंट्स देखे, अपन ने मूवमेंट अगेंस्ट मेगा डैम्स देखा, अपन ने मूवमेंट अगेंस्ट मिनरल इंडस्ट्रीज या फिर माइनिंग इंडस्ट्रीज देखा। क्लियर है यहाँ तक सारी की सारी चीजें क्लियर? तो जरा दिखाओ मुझे अपने गंदे गंदे से अंगूठे और बोलो कि हाँ सर समझ में आ गया, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं, ठीक है। इसको पढ़ लेना, कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। ये देखो फ्रैंकलिन रिवर वाला वही बता रहा है। India has had some of the leading anti dam pro river movements, Narmada Bachao Andolan is such is an example, etcetera etcetera. Important topic. Resource geopolitics. Sir ये क्या है रिसोर्स जियोपॉलिटिक्स? ध्यान सुनो, हम लोग पढ़ रहे हैं पॉलिटिक्स के बारे में। जियो का मतलब ज्योग्राफी,
राइट पर
हाँ कि ना, और ज्योग्राफी के हिसाब से बटे हुए हैं रिसोर्सेस, और इस रिसोर्सेस को अपनाने के लिए, इस रिसोर्सेस को हथियाने के लिए, क्या करने के लिए, हथियाने के लिए जो पॉलिटिक्स होती है उसी को अपन कहते हैं क्या, उसी को अपन कहते हैं रिसोर्स जियोपॉलिटिक्स। रिसोर्स जियोपॉलिटिक्स का मतलब है, resource geopolitics is all about who gets what, when, where and how, कि भैया किसको क्या मिलेगा, कब मिलेगा, कहां मिलेगा और कैसे मिलेगा, हाँ कि ना। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम लोग ऑयल की बात करें तो ऑयल हम लोग कहाँ देखने को मिलता है? ज्यादातर गल्फ रीजन में, मिडल ईस्ट में, अरब कंट्रीज में, अरे हाँ कि ना, ठीक है।
लोग यहाँ पे क्या कर सकते हो,
तो रिसोर्स जियोपॉलिटिक्स में अपन मेनली दो रिसोर्सेज के बारे में बात करने वाले हैं, एक है ऑयल और दूसरा अपन बात करेंगे वाटर के बारे में। सर किसके बारे में बात करें? पहले ऑयल के बारे में करते हैं। अगर हम लोग ऑयल के बारे में बात करें तो ट्वेंटियथ सेंचुरी में, सर ट्वेंटियथ सेंचुरी का मतलब, मतलब 1900 से लेकर 2000 के बीच में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रिसोर्स अगर कोई था, मोस्ट इंपॉर्टेंट रिसोर्स अगर कोई था तो वो ऑयल था। अच्छा सर और बताइए, ये जो ऑयल है, अरे क्या हो गया, ये जो ऑयल है, ऑयल जिसके पास जितना ज्यादा ऑयल, जिसके पास जितना ज्यादा पेट्रोलियम, जिसके पास जितना ज्यादा क्या पेट्रोल डीजल, ठीक है, उसकी इकोनॉमी उतनी ज्यादा।
यानी कि हाइब्रिड मोड
मतलब ट्वेंटियथ सेंचुरी में ऑयल इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट रिसोर्स है कि इकोनॉमी जो है वो ऑयल के इर्द गिर्द घूमती थी।
समझ में आया कि नहीं? ऑयल के इर्द गिर्द घूमती थी। ओके सर, आगे बताइए सर हमें कुछ, आगे देखते हैं। आगे क्या बता रहा है ये? ये बता रहा है कि सर ऑयल मिलता कहां पर है? तो ऑयल हम लोगों को देखने को मिलता है दुनिया में, जो ऑयल के अगर हम लोग बात करें किसकी, रिजर्व्स की, तो दुनिया का 64% ऑयल रिजर्व हम लोगों को देखने को मिलता है कहां पर? कहां पर? मिडल ईस्ट में, मिडल ईस्ट में। अच्छा सर, और अगर हम लोग ऑयल प्रोडक्शन की बात करें तो, तो अगर हम लोग ऑयल प्रोडक्शन की बात करें तो दुनिया का 30% ऑयल प्रोडक्शन कौन करता है? ये मिडिल ईस्ट करता है। और इसमें से भी सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया सबसे ज्यादा ऑयल प्रोडक्शन करता है, सबसे ज्यादा ऑयल प्रोडक्शन। सर कितना? 25% of the oil production of the world. दुनिया का 25% तेल किसके पास है? अकेले सऊदी अरेबिया के पास है। अच्छा सर, और इसके बाद अगर कोई कंट्री हो तो इराक। तो दुनिया में सबसे ज्यादा ऑयल प्रोडक्शन करता है सऊदी अरेबिया, और उसके बाद करता है कौन? इराक। ठीक है। अच्छा सर, वाटर की बात करते हैं, दूसरा रिसोर्स वाटर। तो वाटर तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रिसोर्स है, हाँ कि ना? वाटर के बिना तो जिंदा ही नहीं रह सकते। और हम सबको पता है क्या कि वाटर इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट रिसोर्स है कि वाटर के लिए लड़ाई होती है, स्कारसिटी ऑफ वाटर की वजह से, वाटर की कमी होने की वजह से लड़ाई होती है पानी के लिए। सर पानी के लिए लड़ाई कहाँ देखने को मिलती है? India Pakistan, Indus water treaty, India Bangladesh Farakka treaty 1996, देखा है क्या अपन ने? अरे क्यों नहीं बोल रहे तुम लोग? हाँ कि ना? ठीक है। उसी तरीके से दुनिया में बहुत जगह लड़ाई होती है पानी के लिए। सर एग्जाम्पल दो ना, एग्जाम्पल देखते हैं। हम लोग देखते हैं कि जॉर्डन रिवर के लिए और यरमुक रिवर के लिए, यरमुक रिवर और जॉर्डन रिवर के लिए लड़ाई करते हैं इजराइल, सीरिया और जॉर्डन। अच्छा सर, हाँ, बल्कि यहां तक लड़ाई करते हैं ये लोग कि रिवर का कोर्स चेंज करने की कोशिश करते हैं। ठीक है सर, और एग्जांपल दो, और एक एग्जांपल लेते हैं। अगर हम लोग वाटर की बात करें, रिवर की बात करें, तो अपन यूफ्रेट्स रिवर सुना होगा तुम लोगों ने, जब मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन पढ़ा होगा इलेवेंथ क्लास में, तो यूफ्रेट्स रिवर के लिए लड़ाई करते हैं कौन कौन? टर्की,
इनिशियली एक हज़ार नंबर जो मैंने आपको बताया वो कंप्लीट और एक हज़ार नंबर के अंदर आपको क्योंकि देखो फटाफट से आपका
सीरिया और इराक, यूफ्रेट्स रिवर के लिए। समझ में आया कि नहीं? तो वाटर और ऑयल कितने इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज है, समझ में आ गया?
यही है कि अभी ऑर्डर कर
डन। चलो, तो इसी के बारे में बता रही है, देख लेना इसका, ठीक है। अच्छा लास्ट चीज, इंडिजिनस पीपल के बारे में इसमें नहीं है तो मैं बता देता हूं तुम लोगों को। इंडिजिनस पीपल, इंडिजिनस पीपल कौन होते हैं? इंडिजिनस पीपल वो लोग होते हैं जो, जो since time, since times immemorial,
Y four eight five three six करना चाहिए। और क्लासेस बता दूँ
उस जगह में रह रहे हैं, है ना, सदियों से रह रहे हैं। हमें भी नहीं पता कि हमारी जनरेशन यहाँ पे कब से रह रही है, जनरेशन से हम लोग इसी इलाके में रहते हैं।
से लेके तीस अप्रैल तक
समझ में आया कि नहीं? ठीक है, इंडिजिनस पीपल जो है ये लोग भी मांग करते हैं इक्वालिटी की। क्या मांग करते हैं? इक्वालिटी की, कि भैया हमें भी इक्वल सिटीजन्स माना जाए, हमें भी इक्वल सिटीजन्स माना जाए। ठीक है सर, हम लोग कहाँ देखने को मिलते हैं इंडिजिनस पीपल? क्या इंडिया में देखने को मिलते हैं? हाँ, इंडिया में जितने भी शेड्यूल्ड ट्राइब्स है, जितने भी शेड्यूल्ड ट्राइब्स है जिनको अपन एस टीज बोलते हैं, सर इनकी पॉपुलेशन कितनी है?
अरे भाई देखो यहाँ पर कंटिन्यू पे मेरे भाई का
आठ percent, eight percent original Indians S Ts.
इसके पीछे अब यहाँ पे मोबाइल नंबर जो भी
और हम लोग कहते हैं सर इनको रिजर्वेशन क्यों दिया जा रहा है?
जो भी
समझ में आ रहा है कि नहीं? तो ये जो एस टीज है इनको रिजर्वेशन दिया जाता है और eight percent of the population है ये लोग। तो ये लोग क्या है? असली इंडियंस है, ओरिजिनल इंडियंस। सर और एग्जांपल दो ना, अगर हम लोग बात करें तो फिलीपींस में या फिलीपींस के कॉर्डिलेरा रीजन में, कॉर्डिलेरा रीजन में हम लोगों को देखने को मिलते हैं क्या?
और यहाँ पे अपनी मेल एड्रेस डाल क्योंकि आपको कंपनी
यहाँ के मूल निवासी, यहाँ के इंडिजिनस पीपल। अच्छा सर, दो हो गए। और बताइए सर, अगर हम लोग बात करें किसकी? कुना ट्राइब की। कुना ट्राइब, तो कुना ट्राइब हम लोग को देखने को मिलती है कहां पर? पनामा में, पनामा।
पिन कोड सारी डिटेल मांग रही है, कंटिन्यू पे क्लिक कर उसके बाद में
ठीक है, बांग्लादेश में, बांग्लादेश में
समझ में आ गया?
चिट्टागोंग,
चलिए thank you so much and bye bye number upload करिए, टाइप कर दीजिए।
Chittagong hills district है, हिल्स डिस्ट्रिक्ट, यहां पर हम लोग देखने को मिलते हैं क्या? हम लोग देखने को मिलते हैं बांग्लादेश के मूल निवासी। ठीक है, और बताइए sir, small peoples, small peoples नाम के इंडिजिनस पीपल हम लोग को देखने को मिलते हैं सोवियत में या फिर यूएसएसआर में या फिर अब रशिया में, अब रशिया में, है ना। और क्या, नेटिव नॉर्थ अमेरिकन्स हम लोगों को देखने को मिलते हैं कहां पर? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। ठीक है, मपूचे ट्राइब, मपूचे ट्राइब हम लोगों को देखने को मिलते हैं कहां पर? चिले में। तो ये सारे के सारे क्या है? ये सारे के सारे, ये सारे के सारे क्या है? ट्राइब्स हैं जो कि इकट्ठा आना चाहती है, जो कि इक्वालिटी की मांग करती है कि हमारे देश में हमारी कोई नहीं सुन रहा। ठीक है सर, अब ये बताइए क्या इन लोगों ने कुछ किया? हाँ, इन लोगों ने भी ग्लोबलाइजेशन का इस्तेमाल किया और ग्लोबलाइजेशन का इस्तेमाल करके इन लोगों ने भी इंटरनेशनल एनजीओज बनाए, इंटरनेशनल नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस बनाए, और इन लोगों ने भी मांग करी यूनाइटेड नेशंस, यूनाइटेड नेशंस से कि हम लोगों को भी इक्वालिटी का सिद्धांत मिलना चाहिए, हम लोग भी इक्वल्स है, हम लोगों को भी बराबरी का सिद्धांत मिलना चाहिए और हम लोगों को भी यूनाइटेड नेशंस में पार्टिसिपेशन मिलना चाहिए। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, नाइनटीन सेवेंटीज से इन लोगों ने ये एनजीओज बनाने स्टार्ट करे थे, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस बनाने स्टार्ट करे थे। अच्छा सर, इनकी एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम है क्या? World council of indigenous people, of indigenous people, इसको 1975 में, इसको 1975 में यूनाइटेड नेशंस का कंसल्टेटिव स्टेटस मिल गया, कंसल्टेटिव स्टेटस मिल गया। और यहां पर हो जाता है हमारा ये वाला चैप्टर भी खत्म। ये बताओ समझ में आया क्या, मगज में आया क्या, क्लियर है? आप लोगों में से कोई अगर मेरे साथ अभी तक टेलीग्राम ग्रुप पे नहीं है तो मुझे क्या करेंगे, मेल करेंगे Khan dot Ayub at the rate Adda twenty four seven dot com पर, और मेल करके बोलेंगे सर टेलीग्राम ग्रुप में ऐड कर दो, मैं टेलीग्राम ग्रुप में ऐड कर दूंगा। सारी की सारी पीडीएफ्स आप लोगों को कहाँ मिलने वाली है, वहीं पर मिलने वाली है। समझ में आया कि नहीं आया, बोलिए। हाँ, world council of indigenous people, done, मजेदार, ठीक है। अनु, पुनीत, अरम, ये कौन है, अरम एक्सम, उज़मा, अवी, आयुषी, रिंकी, आलोका पराठा, हर्ष चौधरी, तमन्ना बिश्नोई, प्रार्थना चौधरी, सर एकदम क्लियर है ना। इसको रिवाइज करना आज के आज, रिवाइज नहीं करोगे गड़बड़ है, ठीक है। पूरा के पूरा चैप्टर देख लिया अपन ने और बहुत बढ़िया चैप्टर है, बहुत मस्त चैप्टर है, ठीक है। कुछ नहीं है, फ्री के नंबर है छः, छः नंबर है फ्री के, सही बता रहा हूं मैं तुम लोगों को। डन सर। शायरी, हाँ शायरी देखते देखते शायरी है क्या, कुछ कुछ याद तो नहीं आ रहा है लेकिन देख लेते हैं कुछ। शायरी एक चीज़ पे सुनाऊंगा भाई, कमेंट करके जाओगे तो पिछले दो तीन वीडियो से तुम लोग कमेंट नहीं कर रहे हो, है ना, कमेंट करके जाया करो बाबा, ठीक है। थोड़ा सा मोटिवेशन आता है मुझे भी, देखो मैं भी रोज़े रख के रख पढ़ा रहा हूँ ना तुम्हें, ठीक है। अब यहाँ से जाने के बाद फिर मैं नमाज वगैरह पढ़ूंगा, ठीक है। चलो देखते हैं कुछ है क्या, कुछ देखते हैं है क्या क्वेश्चन। ये है तुम्हें समझ में भी तो आनी चाहिए ना, तुम्हें समझ में भी तो नहीं आती है। अरे वो सुना दो जॉन की तुम्हें, चारा साजों की, चारा साज किसको कहते हैं अपन, चारा साज कहते हैं अपन डॉक्टर को। चारा साजों की चारा साजी से, मतलब डॉक्टर की डॉक्टरियत से, चारा साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं होगा। चारा साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं होगा। हाँ दवा दो मगर ये बतला दो मुझे आराम तो नहीं होगा, है ना, दर्द में मजा आ रहा है, ठीक है। चलो खैर, क्लियर होना क्या होता है, नसों में उतर गया है सर, ओके लोकेश, ठीक है बढ़िया। एक बार पिंकी प्रॉमिस करके जाओ कि कल एक बजे आओगे। कल एक बजे क्या करेंगे अपन, कल एक बजे अपन करने वाले हैं कौन सा चैप्टर, ग्लोबलाइजेशन। कल रीस्टार्ट की सीरीज को एंड करने वाले हैं, लेकिन फिर से रिस्टार्ट करेंगे, एक और नई सीरीज लेकर आऊँगा आप लोगों के लिए। मैराथन भी लेने वाला हूँ मैं, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को बोल मिलती रहेगी। मेरे साथ टेलीग्राम पे कनेक्टेड रहना, मेरे साथ कम्युनिटी के साथ कनेक्टेड रहना, इस वाले कम्युनिटी के साथ, मतलब चैनल वाले कम्युनिटी के साथ भी, ठीक है। चलो वीडियो के लिए कमेंट चाहिए है ना, और पिंकी प्रॉमिस करो कि कमेंट करके जाओगे, ठीक है। 209 बच्चे हैं, देखते 209 कमेंट आते हैं क्या, या दो, 200 कमेंट भी आ जाएंगे तो भी खुश हो जाऊंगा, 100 भी आ जाएंगे तो भी खुश हो जाऊंगा। लेकिन आप लोग करते नहीं हो, आते हो फ्री में पढ़ के चले जाते हो तुम लोग, शर्म भी नहीं आ रही तुम्हें। चलो आशा करता हूँ आज वाली क्लास आप लोगों को बहुत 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 ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद आई है तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों को दिखाइए, मुझे दिखाइए। बहुत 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 सारा प्यार और ऐसे ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लेक्चर्स लेकर, टॉपिक्स लेकर, चैप्टर्स लेकर मैं मोइन पठान आप लोगों के सामने रोज बरोज आता रहूंगा। मेरी कौन सी वाली सीरीज, वो जो सीरीज स्टार्ट हुई है अभी, कौन सी कौन सी कौन सी फ्लैश कार्ड वाली सीरीज, वो देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। 10-15 मिनट में पूरा पूरा चैप्टर हो जाएगा। रिवीजन के लिए उससे बढ़िया मंत्र कुछ भी नहीं है, और पूरे यूट्यूब पे कोई नहीं कर रहा मोइन भैया के अलावा, ठीक है। क्लियर? मिलते हैं अपन, तब तक के लिए मोइन पठान आप सबसे कहता है जय हिंद।